Hello everyone, welcome to my video. ये इस ड्रामे का आखिरी एपिसोड एक्सप्लेनेशन है। एक्सप्लेनेशन करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। हमने लास्ट एपिसोड तक देखा था ब्रोंग प्रापाई को वहाँ से चाकू दिखाकर लेके चली जाती है। तो एपिसोड के स्टार्टिंग में ये दिखाया जाता है कि प्रापाई ब्रोंग को समझाने की ट्राई कर रही थी कि तुम्हारे पास अच्छा फ्यूचर है, तुम्हारे पास सब कुछ है, फिर भी तुम ये सब गलत काम क्यों कर रही हो। लेकिन ब्रोंग बोलती कि कोई भी मुझसे प्यार करता नहीं है, कोई भी मेरे साथ लॉयल नहीं है। तभी प्रापाई बोल रही थी कि तुम्हारे पास तुम्हारे पेरेंट्स है, मॉम है, डैड है, लेकिन यहाँ पर वो बोलती कि मैं उनकी बेटी हूँ नहीं, मैं उनकी घर के सर्वेंट की बेटी थी। जब मेरी मॉम की मौत हो गई तो उन लोगों ने हमेशा मुझे अपने मतलब के लिए इस्तेमाल किया। इस दुनिया में सिर्फ कोंकाई था जो मुझसे प्यार करता था, उसको भी तुमने मुझसे छीन लिया, ऐसा वो बोलती है। प्रापाई बोलती है कि ठीक है, अगर तुम कोंकाई से इतना प्यार करती हो तो मैं उससे दूर चली जाऊंगी, प्लीज़ तुम कोई गलत कदम मत उठाओ, ऐसा बोल के उसे समझाने की ट्राई कर रही थी। यहाँ पर ब्रोंग बोलती है कि भले ही तुम कोंकाई से दूर चली जाओ, लेकिन वो अब तुमसे प्यार करता है और तुम्हारे दीवाना तुम्हें ढूंढते ढूंढते आ जाएगा, तुमने सब कुछ तबाह कर दिया, ऐसा वो बोल देती है। एंड then फटाक से एक गाड़ी आ जाती है और इनका गाड़ी एक्सीडेंट हो गया, सीन यहीं पर कट हो जाता है। अब हम चलते हैं हॉस्पिटल पे। कोंकाई को पता चल गया अपनी दो बंदियाँ अभी हॉस्पिटल पे ही, वो भागते हुए आता है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ब्रोंग प्रेग्नेंट थी, अब उन लोगों के हिसाब से तो, तो वो उसी के बारे में पूछता है। तभी डॉक्टर बोलते कि नहीं, ये बंदी तो कोई प्रेग्नेंट है नहीं, लेकिन जो दूसरी बंदी वो प्रेग्नेंट है, थ्री मंथ प्रेग्नेंट, और वो अभी सेफ है और उसका बच्चा भी सेफ है। ये सुनने के बाद कोंकाई तो शॉक हो जाता है क्योंकि उसे तो पता था ही नहीं कि प्रापाई कभी प्रेग्नेंट भी थी। सीरियसली इन लोगों ने इस चीज़ को बहुत खींचा हुआ है, लाइक तीन महीने तक प्रापाई की प्रेगनेंसी के बारे में घर में किसी को भी पता नहीं था और ये सुनने के बाद उसे काफ़ी बुरा लगता है। कोंकाई पूछता है कि क्या ब्रोंग प्रेग्नेंट नहीं है क्या, मतलब जो दूसरी पेशेंट है। डॉक्टर बोलते हैं कि नहीं, वो तो कोई प्रेग्नेंट है ही नहीं, मैंने उनको अच्छी तरह से एग्जामिन किया है और मैं डॉक्टर होने के नाते से झूठ क्यों बोलूँगा। और ये गाइस इस तरह से ब्रोंग का पोल खुल जाता है। सीन सिर्फ दिखाया जाता है कोंकाई प्रापाई के पास था। प्रापाई जब आँख खोलती है ना तो उसे बोलता है कि तुम मेरे साथ ये सब क्यों कर रही हो, तुम मेरे साथ इतना ज़्यादा क्रूअल क्यों हो प्रापाई। तभी वो उसे बोलता है कि तुमने हमारी बेबी के बारे में क्यों छुपाया। प्रापाई बोलती कि तुम्हें कैसे पता चला। और यहाँ पर कोंकाई बोलता है कि हमारा बेबी ठीक है अभी। ये सुनने के बाद प्रापाई को थोड़ा बेटर लगता है, मतलब एक्सीडेंट होने के बाद उसे सबसे पहला ध्यान तो अपनी बेबी का ही आया था। और यहाँ पर वो बोल रहा था कि तुम्हें मुझे इतनी बड़ी बात छुपानी नहीं चाहिए थी, मुझे पता है मैं बहुत बुरा हस्बैंड हूँ, लेकिन इतना भी नहीं कि मैं अपनी बेबी के बारे में जान ना पाऊँ। तभी जो प्रापाई थी वो बोलते कि मैं अपनी बेबी का अच्छे से ध्यान रख सकती हूँ, लेकिन तुम्हें अब ब्रोंग के पास जाना चाहिए, ब्रोंग और उसके बेबी को तुम्हारी ज़रूरत है। ये सुनने के बाद कोंकाई बोलता कि ऐसी कोई बात नहीं है, वो प्रेग्नेंट नहीं है। ये सुनने के बाद प्रापाई तो शॉक हो जाती है और कोंकाई उसे सारी बातें बता देता है।
होश तो ब्रोंको भी आ गया था। कोंकाई को देखने के बाद वो हमेशा की तरह ड्रामा करने लग जाती है, लाइक कोंकाई ऐसे बोलते हुए उसे इमोशनली ब्लैकमेल करने की ट्राई कर रही थी। तभी यहाँ पर कोंकाई उससे अपना हाथ छुड़ाता है और वो बोलता है कि पता है मैं, मुझे लगता था मैं बहुत स्मार्ट आदमी हूँ, लेकिन मैं इतना बड़ा बुद्धू था, तुम जैसी औरत से मैं बेवकूफ़ बन रहा था, मुझे लगा ही नहीं था कि तुम ऐसा कभी करोगी। कुछ भी हो, एक टाइम पे मैं तुमसे बहुत प्यार करता था और तुम भी मुझसे करती थी, शायद इसी सहारे मैं जी रहा होगा, लेकिन आज मेरी आंखों से वो पट्टी भी हट गई। ऐसा वो बोलता है। ब्रो बोलती कि तुम क्या बोल रहे हो, तभी वो बोलता है कि तुम झूठ बोल रहे हो ना, तुम कोई प्रेग्नेंट हो नहीं। और इस तरह से प्रापाई और कोंकाई उसे कॉन्फ्रंट करने लगते हैं। ब्रोंग बोलती कि नहीं नहीं मैं प्रेग्नेंट हूँ, वो ड्रामा करने लग जाती है। कोंकाई बोलता है कि आज जो भी हुआ है ना बहुत अच्छा हुआ है, एटलीस्ट मेरी आंखों से एक पट्टी उतरी है तुम्हारे झूठ की, और अब ये बेहतर है कि हम दोनों एक दूसरे को कभी मिले भी ना। मैं हमेशा से तुमसे दूर जाना चाहता था जब मैं मुझे प्रापाई मिली थी, लेकिन आज मैं ऑफिशियली बोल रहा हूँ, मेरी लाइफ में कभी इंटरफेयर मत करना। आज से मेरी लाइफ में सिर्फ एक ही लड़की है, वो है प्रापाई, और मैं अपनी बेबी के साथ बहुत खुश हूँ, अपने बच्चे के साथ, मतलब होने वाला बेबी। और तुम कभी भी हमारी लाइफ में इंटरफेयर मत करना, हमारा सब कुछ ख़त्म हो गया आज यहीं से। और उसके बाद कोंकाई लॉयर अंकल को बोलता है कि अंकल आप एक काम कीजिए, इसके सारे सामान मैं जब तक घर पहुंचूं उससे पहले सब हटवा दीजिएगा और इसे हमारे घर में आने भी मत दीजिएगा, ऐसा वो बोलता है। उसके बाद कोंकाई वहाँ से प्रापे को लेकर चला जाता है। एंड ये काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग सा मूवमेंट था। ब्रोंग तो बस चिल्लाती रह जाती है कि कोंकाई कोंकाई, लेकिन कोंकाई चला गया और ब्रोंग बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाती है और वो मतलब सच्ची वाला रो रही थी इस बार, क्योंकि आज उसने फाइनली कोंकाई को अपने आप से दूर कर दिया था। आगे वाले सीन में दिखाया जाता है कोंकाई की मॉम हॉस्पिटल पर ही थी। कोंकाई और प्रापाई मॉम से मिलने चले जाते हैं और यहाँ पर मॉम को जब पता चलता है वो अब दादी बनने वाली है, वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है और साथ ही में प्रापाई को जल्दी से जल्दी घर पे वापस आने के लिए बोल रही थी। आप लोगों को तो याद ही होगा प्रापाई ने डिवोर्स पेपर साइन कर लिया था। तभी प्रापाई बोलती है कि अगर मैं अभी वापस आ जाऊंगी तो आपका इतने सालों का मेहनत बर्बाद हो जाएगा। मतलब क्या जो ब्रोंग की वजह से प्रापाई की लाइफ में हुआ था वो आपको याद होगा। प्रापाई ने कुछ इन्फॉर्मेशन लीक किया है, ऐसा मीडिया पे न्यूज़ आया था, जिसकी वजह से ही प्रापाई को कोंकाई की रेपुटेशन और उसकी प्रेसिडेंट की इमेज बचाने के लिए डिवोर्स पेपर साइन करनी पड़ी थी। और वो बोलती कि जब तक ये सब कुछ सॉर्ट आउट नहीं होता मैं नहीं चाहती कि घर पे आऊँ और आप लोगों के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करूँ, आपके लिए कंपनी बहुत मैटर करती है और मैं उसको इतनी आसानी से आपके हाथों से जाने नहीं दूंगी, ऐसा वो बोलती है। और तभी कोंकाई बोलता है कि डोंट वरी मॉम, मैं अपनी वाइफ और अपने बेबी का अच्छे से ध्यान रखूँगा, अगर ये हमारे घर पे जल्दी नहीं आएगी तो मैं इसी के साथ रह जाऊँगा, ऐसा वो बोलता है। ओके, सब कुछ धीरे धीरे करके सॉर्ट आउट होने लगा है। गाड़ी पे जाते टाइम दिखाया जाता है कोंकाई प्रापाई से बोलता है कि पता है मुझे कितना बुरा लगा था जब तुमने बोला था कि तुम मुझसे प्यार नहीं करती। पहले तो मुझे ऐसा लगता था जब तुम वो बहन से बात करती हो तो मुझे ह्यूमिलेटेड फील होता था, लेकिन जब तुमने बोला मुझसे प्यार नहीं करती और तुमने बेन का हाथ पकड़ा था उस टाइम पे मुझे बहुत बुरा लगा था, ऐसा वो बोलता है। प्रापाई बोलते हैं कि उस टाइम पे मुझे वो सब करना पड़ा था, ओके I am sorry. तभी कोंकाई बोलता है कि लेकिन इस बात से ये तो साबित हो गया ना कि दुनिया, इस दुनिया में तुम सबसे ज़्यादा प्यार मुझसे करती हो। प्रापाई स्माइल करती है। हमें दिखाया जाता है नेक्स्ट सीन में जो इन्फॉर्मेशन लीक वाली प्रॉब्लम की वजह से प्रापा की इमेज ख़राब हुई थी ना, उसके लिए बेन उसने इन्वेस्टिगेशन कर लिया था एंड या सासा का इन्वॉल्वमेंट उसने पता कर लिया था। सासा मतलब वो जो ब्रोंग का चमचा था ना, तो वो लोग उसे पकड़ लेते हैं और सासा सच बता देता है। और यहाँ पर कोंकाई बोलता है कि मैं तुम्हें कुछ भी नहीं करूँगा, ना ही हम तुम्हें पुलिस पे भेज देंगे, लेकिन तुम्हें एक काम करना पड़ेगा। एंड then media के सामने आके जो सासा था वो मतलब ऐसे सॉर्ट आउट करता है कि ना वो फंसे ना प्रापाई के बारे में कुछ उल्टा सीधी बात मीडिया करने लगे, तो इस तरह से ये लोग प्रापाई की इमेज भी क्लियर कर। ड्रामा का आखिरी एपिसोड है तो सब कुछ सॉर्ट आउट करना ही था। तो आगे सीन में होता क्या है ना, कोंकाई नारंग को कंपनी के सारे पोजीशन से हटवा देता है क्योंकि वो कुछ फ्रॉड कर रहा होता है। और साथ ही में जो नारंग की मॉम थी वो कंपनी का पैसा इलीगल वे में एक अलग ही कंपनी का मतलब फेक कंपनी बोल के होता है ना, फेक कॉन्ट्रैक्ट दिलवाना, ऐसे ही वो अपने नाम पे कंपनी खोल के वो कर रही थी। तो उसी बात की वजह से नारंग की पूरी फैमिली अभी भी, भी इंटर कन्वेंशन से आउट हो जाती है। इस बात की वजह से जो नारंग की मॉम थी वो तो कोमा में चली गई थी, मतलब सच में बेहोशी हो जाती है। हमें दिखाया जाता है नेक्स्ट सीन में। अब थोड़ा आगे जाएंगे तो प्रापा यार कोंकाई काफ़ी अच्छी खुशहाल ज़िंदगी जी रहे थे, तभी ब्रोंग टपकती है, मतलब वो गाड़ी से आ रहे थे तभी, और वो प्रापाई को जान से मारने की ट्राई करती है और उसे ऑलमोस्ट शूट करने वाली थी। वाई? बिकॉज उसकी वजह से ब्रोंग की पूरी लाइफ बर्बाद हो गई, उसका जो प्यार था उससे छीना गया, मतलब उसके हिसाब से यही था। प्रापाई उसे समझाने की ट्राई कर रही थी लेकिन वो मान ही नहीं रही थी। यहाँ पर कोंकाई बोलता है कि तुम चाहे कुछ भी करो लेकिन मैं तुम्हारे पास नहीं आने वाला हूँ वापस, प्लीज़ मेरी बात को समझने की ट्राई करो, तुमने अपने तुम अपने फ्यूचर को इस तरह से बर्बाद मत करो, हम दोनों के बीच में कुछ भी नॉर्मल नहीं है। अब मैं सिर्फ प्रापाई से प्यार करता हूँ और कभी भी अगर मैं तुम्हारे पास वापस आऊँगा फिर भी मैं प्रापाई से ही प्यार करता रहूँगा, ऐसा वो बोलता है। लेकिन ब्रोंग बोल रही थी कि अगर ये जा, जाएगी ना तो सब कुछ सॉर्ट आउट होगा, और वो उसे ऑलमोस्ट शूट करने वाली थी। कोंकाई प्रापाई को धक्का देके आप खुद सामने आता है और बोलता है कि वो घुटने में बैठता है और वो बोलता है मुझे पता है मैंने तुम्हारी पूरी लाइफ तबाह की है, मैंने तुमसे कुछ प्रॉमिस किया था जो मैं कभी पूरा कर ही नहीं पाया, अगर कुछ गलत है, कोई गलत है तो वहाँ मैं हूँ, मैंने तुमसे सब कुछ जो प्रॉमिस किया था वो तोड़ दिया, मेरी वाइफ और मेरे बेबी को छोड़ दो, मैं उन दोनों को कुछ होने नहीं दे सकता, मैं तुम्हारा गुनहगार हूँ, मुझे मारो अगर मारना है तो बोल के वो सामने आता है। कोंकाई का ऐसा डायलॉग सुनने के बाद ब्रोंग के तो हाथ कांपने लग जाते हैं, लिटरली वो बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है क्योंकि वो दुनिया में कुछ भी कर सकती है लेकिन कोंकाई को हर्ट कर नहीं सकती। वो सच में प्यार करती थी कोंकाई से और वो यहीं पर रोते रोते गिर जाती है।
हमें दिखाया जाता है नारुंग आता है और अब फाइनल ऑलमोस्ट फाइनल वाली बात थी तो नारुंग भी बोलता है कि वो मतलब वो तो उसकी वाइफ थी ना, आप लोगों को याद होगा मैंने बोला था, बस उसकी फैमिली ने उसे कोंकाई को फंसाने के लिए अपनी खुद की बहू को भेजा हुआ था, तो वो उसे मतलब पैचअप कर लेता है, कुछ भी बोला हो लेकिन पैचअप कर लेता है। लेकिन लेकिन गाइज शायद सब कुछ सॉर्ट आउट हो सकता था। तभी नारंग की मम टपक पड़ती है एक गन लेके और वो ब्रोंग को बोलती कि मैं तुझे रास्ते से हटाऊंगी, तू नौकरानी की बेटी होकर मेरे बेटे को फंसाएगी। मतलब वो ना कभी भी ब्रोंग को पसंद करती नहीं थी, वही आज करती है। वो ब्रोंग को शूट करने वाली थी लेकिन नारुंग सारी गोलियां खुद ले लेता है और इस मोमेंट पे हीरो हीरोइन से ज़्यादा बुरा तो नारुंग के लिए लग रहा था। नारुंग ब्रोंग के गोद में मर जाता है और वो मरते टाइम भी यही बोला था कि मैं हमेशा से तुमसे प्यार करता था, मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हें कभी प्रोटेक्ट कर नहीं पाया। ये सुनने के बाद ब्रोंग तो कुछ समझ ही नहीं पाती, वो बहुत रोने लग जाती है और उसे भी अपनी गलतियों का एहसास होता है, मतलब उसने एक सच्चा प्यार करने वाला खो दिया था। सो, इस तरह से ब्रोंग का चैप्टर भी यहीं पर क्लोज हो जाता है। थोड़े टाइम बाद दिखाया जाता है ब्रोंग की जो ब्रोंग थी ना वो नारुंग की अस्थियाँ को ऐसे बहा रही थी और वो बोल रही थी कि मुझसे इतना प्यार करने के लिए thank you so much Narung, मैं तुम्हें कभी भी भूल नहीं पाऊँगी। एक्चुअली क्या था ना, बेचारी एक तो सर्वेंट की बेटी थी, नारुंग की मॉम ठहरी एक नंबर की चुड़ैल आंटी, वो कभी उसे पसंद करती नहीं थी। नारुंग बचपन में बचपन से दोनों साथ में पले बड़े थे तो दोनों के एक दूसरे से प्यार हो गया, दोनों ने शादी भी कर ली फैमिली के अगेंस्ट जाके, लेकिन बाद में उन्होंने कभी एक्सेप्ट किया नहीं और साथ ही में उन लोगों ने जो ब्रोंग थी उसको अपनी बेटी बोल के कोंकाई को ख़त्म करने के लिए और कोंकाई की फैमिली को रेपुटेशन को डुबाने के लिए भेजा हुआ था। तो नारुंग और ब्रोंग का कभी अच्छे से कुछ बन नहीं पाया और नारुंग हमेशा से ब्रोंग से प्यार करता था, लेकिन फिर भी अपने पेरेंट्स के प्रेशर में आके उससे दूर ही रह रहा था। ये सब सीन था। और अभी ये दिखाया जाता है कि जो ब्रोंग थी इतनी ज़्यादा गिल्ट में थी, इतनी ज़्यादा गिल्ट में थी, वो अब वो बन जाती है, होता है ना टेम्पल पे रह के वहीं पर सेवा करने वाली, मतलब आप लोग समझ जाओ ऐसे साधु की तरह। सो, इसके बारे में प्रापाई और कोंकाई को पता चल जाता है। चाचा के साथ ये लोग आए हुए थे। प्रापाई उसे बोलते कि अगर तुम यहाँ पर ऐसे रहोगी तो मैं अपने आप को कैसे माफ़ करूँगी, मेरी वजह से तुम्हारी लाइफ ऐसी बन गई है, मैं तुम्हारे और कोंकाई के बीच में आई थी और आज मैं तुम्हारी आंसुओं के ऊपर अपनी आशियाना कैसे बना सकती हूँ, ऐसा वो बोल रही थी। लेकिन रोंग बोलती कि मैंने अपनी लाइफ में जो भी किया था ना मैंने ऑलरेडी कर दिया, मैं अपनी पास्ट को याद करके मैं उसको रोना नहीं चाहती, लेकिन मेरे पास जितना भी लाइफ बचा हुआ है ना मैं उसको यहीं पर अपनी माइंड और सोल दोनों को शांत करके रह जीना चाहती हूँ, मैं दूसरों की हेल्प करना चाहती हूँ, ऐसा वो बोलती है। और यहाँ पर जो ब्रोंग थी वो कोंकाई और प्रापाई दोनों से माफ़ी मांगती है, साथ ही में प्रापाई भी माफ़ी मांगती है। लेकिन इस तरह से ब्रोंग अपने आप को संभाल लेती है, मतलब ब्रोंग का चैप्टर यहीं पर ख़त्म हो गया। नेक्स्ट सीन में ये दिखा जाता है कि जो प्रापाई थी अब तक तो अपनी मॉम के घर पे रह रही थी, सबको सॉर्ट आउट होने के बाद वो भी अपनी इन-लॉज के घर यानी कि कोंकाई के घर वापस आ जाती है। कोंकाई काफ़ी ज़्यादा प्यारा और केयरिंग हस्बैंड बन चुका था, जो हमेशा से एक लड़की को अपने हस्बैंड में चाहिए होता है और प्रापाई काफ़ी ज़्यादा खुश थी।
इन पार्ट में ये दिखाया जाता है कि प्रापाई के लिए कोंकाई ने एक सरप्राइज प्लान किया हुआ था और ये लोग हैप्पीली मैरिड कपल की तरह ड्रामा की भी एंडिंग होती है। तो चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आपको ये ड्रामा कैसा लगा मुझे ये भी बताओ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching.